बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो के अंतर्गत हम लोग बात करेंगे बी द्वितीय वर्ष के छात्र छात्राओं के लिए Psychology अर्थात manovigyaan के पेपर वन के मॉडल पेपर के बारे में, अर्थात सॉल्व मॉडल पेपर होगा आपके दो हज़ार बाईस की परीक्षा के लिए। बी द्वितीय वर्ष के छात्र छात्राओं हेतु Psychology जिन्होंने लिया है अर्थात manovigyaan जिनके सब्जेक्ट हैं उनके लिए लेक्चर बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो manovigyaan का पेपर वन से जितने भी प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं उनके उत्तर को और उन प्रश्नों को आपको बताने का प्रयास इस वीडियो के माध्यम से किया जाएगा। ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, परीक्षा में लगातार आते रहे, तो इसलिए ये मोस्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर श्रृंखला हो सकती है। वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, सभी दोस्तों के पास वीडियो को शेयर करिएगा, सभी लोगों के पास। ओके, प्रत्येक व्यक्ति दस व्यक्तियों के पास शेयर करेंगे। पेपर वन जो manovigyaan है उसका नाम क्या है? पेपर वन का पेपर वन का नाम है आपके psychopathology, हिंदी में मनोविकृत विज्ञान के नाम से इस पेपर को जानते हैं। पेपर का नाम क्या है? मनोविकृत विज्ञान, ये पेपर का नाम है और आप manovigyaan आपका सब्जेक्ट है। आइए देखते हैं यहाँ से कैसे कैसे प्रश्न आपके एग्जाम्स में आएंगे। देखिए मेरे प्यारे दोस्त, बड़े ही आसानी से हमारे एक मुद्दे को समझने का प्रयास करेंगे, प्रश्नों को आपको समझाने का प्रयास किया जाएगा। बी द्वितीय वर्ष की परीक्षा में ये प्रश्न आ सकते हैं, बात आप ध्यान रखेंगे। बी द्वितीय वर्ष manovigyaan, manovigyaan को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है? Psychology के नाम से आना आता है। मनोविकृत विज्ञान पेपर का आपके नाम है पेपर वन, और psychopathology यहाँ पर आपको लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये psychopathology पेपर का नाम है, ये मॉडल पेपर है आपका दो हज़ार बाईस की परीक्षा के लिए। और आपको बता दें कि जो अगर आने वाली परीक्षा आपकी और है, जैसे कि सेमेस्टर वाइज जो परीक्षा होनी है, अगर उसमें जो है पेपर का नाम यही होता है मनोविकृत विज्ञान, तो ऐसे ही प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे, तो वो भी उसके लिए भी इम्पोर्टेंट है ये। ओके, चलिए बात कर लेते हैं। पेपर आपका तीन खंड में बटा हुआ होता है, खंड आ, बा और सा। खंड आ से जो प्रश्न पूछे जाते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, खंड आ से लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं, मतलब खंड आ से अति लघु उत्तरीय, खंड बा से लघु उत्तरीय और खंड सा से दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। जो आ से प्रश्न पूछे जाएंगे उनकी संख्या आपकी दस होगी, दस के दसों करने होंगे। एक प्रश्न का उत्तर आपको पचास शब्दों में लिखना होगा, ठीक है, बात ध्यान रखेंगे। ओके, और लघु उत्तरीय प्रश्नों की संख्या जो कुछ होगी अभी आगे चल करके हम डिस्कस कर लेंगे। तो अति लघु उत्तरीय प्रश्न यहाँ पर देखेंगे, हमने इस प्रश्नों में मतलब इसमें दस अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को रखा है, दस लघु उत्तरीय प्रश्न हैं और पाँच दीर्घ उत्तरीय हैं। तो अब इन प्रश्नों की अगर उत्तर आप लोगों ने इन पच्चीस प्रश्नों को तैयार कर लिया तो एग्जाम से मान करके चलिए कि आपका एग्जाम में एक भी प्रश्न आपका छूटेगा नहीं, आपके सारे के सारे प्रश्न हो जाएंगे। ओके, चलिए प्रारंभ करते कक्षा को बिना समय गवाए हुए, आसानी से हर एक मुद्दे को समझते हुए हम आगे बढ़ेंगे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। अगला पहला प्रश्न आपके समक्ष है, एगोराफोबिया। एगोराफोबिया क्या होता है भाई? एगोराफोबिया क्या होता है? फोबिया माने होता है दुर्भीति, ठीक। फोबिया माने क्या होता है भाई? दुर्भीति। आपसे प्रश्न क्या पूछा जा रहा है? प्रश्न आपसे पूछा रहा है एगोराफोबिया क्या होती है। तो एगो, एगो, एगोराफोबिया का शाब्दिक अर्थ जानते हैं क्या होता है? भीड़ भाड़ वाले स्थानों से जिन व्यक्तियों को डर लगता है, भीड़ भाड़ वाले स्थानों से या फिर स्थलों से जिस व्यक्तियों को डर लगता है उस व्यक्ति को जान लीजिए एगोराफोबिया जो है नाम की बीमारी होती है। तो एगोराफोबिया का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? भीड़ भाड़ वाले स्थानों से डर होता है, ठीक है। इसमें कई तरह के डर शामिल होते हैं। आप लिखेंगे जिसका केंद्र बिंदु आम स्थान होता है। यहाँ पर व्यक्ति को यह विश्वास होता है कि किसी तरह की घटना या दुर्घटना घटित होने की स्थिति में ना तो उसका बचना ही संभव है और ना ही उसके बचाव के लिए कोई आ सकता है। यह डर महिलाओं में अधिक होता है। मनोचिकित्सकों के उपचार गृहों में आने वाले साठ परसेंट रोग जो होते हैं, मतलब जो रोगी होते हैं, इसी रोग के होते हैं। और इस रोग की शुरुआत प्रायः किशोरावस्था तथा आरंभिक जो है वयस्कावस्था में होने लगती है। और एगोराफोबिया मतलब कि स्थान मतलब स्थल खंडों से अर्थात भीड़ भाड़ वाले स्थानों से डर लगना ही होता है इसका मतलब, ठीक है। तो एगोराफोबिया के बारे में आप इतना लिख सकते हैं, पचास शब्द में आप उत्तर हो गए आपका। अगला प्रश्न है, असामान्य व्यवहार क्या है? असामान्य व्यवहार क्या है? असामान्य व्यवहार से आप क्या समझते हैं? कुछ ऐसा प्रश्न पूछेगा तो आप आसानी से लिखेंगे। क्या लिखेंगे कि असामान्य व्यवहार वैसा व्यवहार होता है जो सामाजिक मानक एवं प्रत्याशाओं के प्रतिकूल होता है और साथ ही साथ अपअनुकूलित भी होता है। असामान्य व्यवहार को समझने के लिए हम कुछ बातें आपको बता रहे हैं, उनको आप लोग ध्यान सुनिएगा। वैसे असामान्य व्यवहार का मतलब होता है कि समाज में कोनो नियम बना है कि समाज में चोरी करना जो है गलत बात है, या डाका डालना गलत बात है, या किसी को मारना गलत बात है। किसी समान किसी समाज में कोई नियम बना हुआ है तो उस नियम को फॉलो अगर कोई व्यक्ति नहीं करता है या उस नियम का एक प्रकार सही तरीके से नहीं जो है जान पाता है और दूसरे तरीके से कार्य करने लगता है, नियम को अनफॉलो करता है, नहीं फॉलो करता है, कोई चीज़ कोई कह रहा है उसको नहीं सुनना, तो ये क्या होता है? यही असामान्य व्यवहार होता है। कैसा? असामान्य व्यवहार, ऐसा व्यवहार जो कि सामान्य ना हो वही असामान्य व्यवहार होता है, सिंपल सी। तो इसके कई चीज़ें हैं, जैसे पहली पहला मुद्दा इसका सुनिए। ये लोग जो असामान्य व्यवहार वाले व्यक्ति होते हैं ये समाज विरोधी व्यवहार करते हैं। असामान्य व्यवहार सामान्य रूप से स्वीकृत नियमों रीति रिवाजों के क्या होते हैं? विरोधी होते हैं, ठीक, पहली बात। दूसरी बात आप लिखेंगे मानसिक असंतुलन जो होता है इनमें होता है, अर्थात असामान्य व्यवहार करने वाले जो व्यक्ति होते हैं वो मानसिक रूप से कैसे होते हैं? असंतुलित होते हैं। तीसरी बात आप लिखेंगे अपर्याप्त समायोजन, अर्थात ये लोग किसी भी मुद्दे को लेकर के समायोजन या व्यवहार में समायोजन ये नहीं कर पाते हैं, ठीक। चौथी बात यह है कि असामान्य जो व्यक्ति होते हैं वो सूझबूझ उसमें कम होती है, सूझबूझ नहीं करते किसी मुद्दे पर, तो इनमें सूझबूझ कमी मतलब कि सूझबूझ की कमी होती है। पांचवी बात इसकी ये है, आप लिखेंगे कि असामान्य व्यक्ति का व्यवहार विघटित व्यक्तित्व वाला होता है। कैसा होता है? विघटित व्यक्तित्व वाला होता है, ठीक।
जो है इसकी छठवीं बात आप लिखेंगे। छठवीं बात क्या लिख सकते हैं भाई? आत्मज्ञान और आत्मसम्मान की कमी होती किसमें? जो है असामान्य व्यक्तियों में। और सातवीं इसकी विशेषता ये है कि असुरक्षा की भावना इनमें क्या होती है? तीव्र होती किसमें? आ, जो है असामान्य व्यक्तियों में। तो इस प्रकार से हमने आपको बता दिया, कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। ओके, क्लियर होगी बातें, आगे समझते हैं। तीसरा नंबर प्रश्न है मनोविदलता का अर्थ बताइए। मनोविदलता क्या होती भाई? मनोविदलता माने वैसे तो खास करके पागल होता है, ठीक है। मनोविदलता जो है एक गंभीर मानसिक रोग होता है। आप लिखेंगे कि मनोविदलता एक गंभीर मानसिक रोग है और आगे लिखेंगे कामा लगा करके कि जिसे सामान्य भाषा में पागल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सामान्य भाषा में पागल कहा जाता है, वही होती है आपकी मनोविदलता। मनोविदलता चिंतन एवं क्षुब्ध मनोदशा विकृति होती है। कैसी भाई? मनोविदलता चिंतन एवं क्षुब्ध मनोदशा विकृति होती है। चिंतन में ऐसी विकृति की अभिव्यक्ति रोगी किसी वस्तु या चीन पर ध्यान केंद्रित करके करने की अक्षमता में अपनी असमर्थता के रूप में कार्य करता है। और मनोविदलता में खास करके रोगी जो होता है उसको गलत प्रत्यक्षण विश्वास होता है और वास्तविकता को समझने में उसे कई प्रकार की कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इसीलिए वो जो वास्तविकता होती है उसको नहीं समझ पाता है और और तमाम सारी चीज़ें उसके दिमाग में जो है वही चलती रहती हैं। तो वही होती है आपकी मनोविदलता। एक व्यक्ति हैं कॉलमैन। कॉलमैन मनोविदलता की परिभाषा को देते हुए कहते हैं कि मनोविदलता वह पद होता है जिसमें मनोविक्षिप्तता से संबंधित कई विकारों का बोध होता है। इसमें बड़े पैमाने पर वास्तविकता की तोड़ मरोड़ दिखाई देती है। रोगी सामाजिक अंतरक्रियाओं से पलायन करता है। व्यक्ति का प्रत्यक्षीकरण विचार संवेग अपूर्ण और विघटित रूप में होता है। और खास करके मनोविदलता के कारण कभी कभी एग्जाम से प्रश्न पूछा जाता है तो मनोविदलता के कई कारण, जैसे पहला कारण होता है जैविक कारण है, दूसरा मनोवैज्ञानिक कारण। जैविक कारण में जैसे कि शारीरिक कारण जिसको आप कहते हैं वंशानुक्रम, मतलब कि कोई व्यक्ति तो ऐसे कि किसी के पिताजी वैसे थे तो उसमें भी दिमाग की कमी है, उसके लड़के में भी दिमाग की कमी है, तो ये तो हो गया वंशानुक्रम के हिसाब से। शारीरिक बनावट के हिसाब से भी जो है कोई व्यक्ति जो है पागल की श्रेणी में आता है, मनोविदलता हो जाती है उसकी। केंद्रीय स्नायु मंडल के द्वारा भी ऐसा होता है। और जो मनोवैज्ञानिक कारण है वो ये है कि निराशा अगर उसमें लगातार बनी रहती है तो उससे अंतर्द्वंद होता है और अंतर्द्वंद के परिणाम स्वरूप मतलब अंदर मन में ही किसी बात को लेकर के गल रहे हैं कोई व्यक्ति, तो वो आपको मनोविदलता की स्थिति में ला देगी। और जो है व्याधिजन्य पारिवारिक प्रतिरूप अगर है तो उससे भी, और पूर्ण मनोघात हो रहा है अगर आपके मन के ऊपर प्रहार हो रहा है लगातार, तो उससे भी आप पगला सकते हैं, मनोविदलता हो सकती है। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे।
चौथा नंबर प्रश्न है, चिंता की परिभाषा दीजिए भाई। चिंता क्या होती है? चिंता की परिभाषा आपसे प्रश्न पूछा रहा है कि चिंता की परिभाषा दीजिए। तो चिंता से आप लिखेंगे कि चिंता से हमारा तात्पर्य डर या आशंका के दुखद भाव से होता है। ओके, डर या आशंका के दुखद भाव से हमारा तात्पर्य चिंता से है। ओके, अर्थात चिंता डर या ऐसी आशंका होती है जो कि दुखद हो। ओके, चिंता से कई तरह की विकृतियां जन्म लेती हैं। चिंता जो होती है एक प्रकार का रोग जो है होती है और रोगी के अंदर यह प्रबल प्रेरणा बनी रहती है कि वह किसी संस्कार जन्य कार्य को बार बार अनुभव करे और यही कारण है कि इसमें रोगी कुछ कार्यों को बार बार करता है, इसीलिए वो चिंतित होता है। ठीक, तो चिंतित, चिंता में जो व्यक्ति होता है इस किसी कार्य को दो तीन बार करता है। ठीक, एक व्यक्ति है पेज, पेज महोदय चिंता की परिभाषा को देते हुए कहते हैं कि चिंता या मनोग्रासता, चिंता या फिर उसी को मनोग्रासता के नाम से भी जाना जाता है चिंता को ही। तो चिंता या मनोग्रस्तता यह विचार होता है जो रोगी की इच्छा के प्रतिकूल अपने आप ही उसके मन में बार बार आता रहता है। तो जो रोगी की इच्छा के प्रतिकूल, रोगी जो चाह रहा है उसके हिसाब से नहीं हो रहा कोई चीज़, उसके प्रतिकूल उसके विपरीत अपने आप ही उसके मन में बार बार कोई चीज़ आने लगे जो नहीं चाह रहा है, तो वही चीज़ क्या होती, चिंता होती है। जबकि कोलमैन महोदय कहते हैं चिंता की परिभाषा को देते हुए कि चिंता जो होती है रोग रोगी को दिशाहीन बना देता है। यह रोग जो चिंता रोग होता है यह रोगी को दिशाहीन बना देता है, जो किसी विशेष पदार्थ से उत्पन्न होती है। इस चिंता से किसी विशेष लक्ष्य का ज्ञान नहीं होता है। तो ये व्यक्ति किसने कहा, परिभाषा दी किसने, कोलमैन महोदय ने दी है। ठीक, तो ये बात क्लियर होगी आपकी। अगला प्रश्न आपके समक्ष क्या है, पांचवा नंबर प्रश्न है आई सी डी दस। आई सी डी दस क्या होता है, आई सी डी टेन जिसको कहते हैं आप, तो आई सी डी टेन क्या है, तो असामान्य व्यवहारों का प्रश्न क्या, क्या प्रश्न क्या है, आई सी डी टेन क्या है, तो आप लिखेंगे कि असामान्य व्यवहारों का कई रूपों में वर्गीकरण करने का प्रयास किया गया है वैज्ञानिकों के द्वारा। इसमें ब्रिटेन सहित दुनिया भर के मनोचिकित्सकों ने क्या किया है, इसे शोध के उपरांत वर्गीकृत करा है, इसका विभाजन किया है, और जिसके अंतर्गत D S M first, D S M second और D S M third. D S M का फुल फॉर्म होता है डायग्नोस्टिक स्टैटिस्टिकल मैनुअल, और उसको विकसित किया गया। और इसी प्रकार व्यक्ति के असामान्य मनोव्यवहारों को जो है आई सी डी टेन में बताया गया है कि मनुष्य के असामान्य व्यवहार कौन-कौन से होंगे, इनको आई सी डी टेन में जो है बताया गया है। उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में आई सी डी टेन और मतलब आई सी डी टेन को अच्छे ढंग से संशोधित करके आई सी डी टेन को विकसित किया गया और इसमें सभी प्रकार के दैहिक एवं मानसिक रोगों की श्रेणियां निर्धारित की गई हैं। एक व्यक्ति हैं केंडल, और केंडल महोदय कहते हैं कि डी एस एम चतुर्थ तथा विश्व स्वास्थ्य संगठन W H O I C D ten में मानसिक रोगों का जो प्रकाशन सामने आया है लगभग एक समान है। इन दोनों के वर्गीकरण में एक रूपता बना करके प्रकाशित करने का भरसक प्रयास किया गया है। ये आई सी डी टेन के बारे में हमने आपको बता दी। असामान्य मनोव्यवहारों को इकट्ठा करने का एक प्रकार से वो जो ढांचा होता है उसी को कहते हैं। ओके, अगला प्रश्न देखिएगा भाई। अगला प्रश्न आपके समक्ष छठवां नंबर प्रश्न है, प्रतिबल या तनाव क्या होता है भाई? प्रतिबल या तनाव क्या होता है? ठीक, तो लिखेंगे एक व्यक्ति हैं हंस शैली। हंस शैली महोदय प्रतिबल की परिभाषा को देते हुए कहते हैं कि प्रतिबल से तात्पर्य प्रतिबल से तात्पर्य शरीर के द्वारा आवश्यकता अनुसार की गई अविशिष्ट अनुक्रियाओं से होता है। मार्गन, किंग, बिज, बिस्ज और जो है स्कोपलन ने प्रतिबल को परिभाषित करते हुए कहा, प्रतिबल की एक संयुक्त परिभाषा है जिसमें मार्गन, किंग और बिस्ज और स्कोपलन महोदय हैं, उन्होंने कही है प्रतिबल की परिभाषा देते हुए कि प्रतिबल जो होता है एक आंतरिक अवस्था होती है। क्या? प्रतिबल एक आंतरिक अवस्था होती है जो शरीर के दैहिक भागों, शरीर के दैहिक भाग जैसे कि बीमारी हो गया, व्यायाम हो गया, अत्यधिक तापक्रम हो गया, इन सभी या दैहिक भागों या वैसे पर्यावरणीय एवं सामाजिक परिस्थितियों जिसका वास्तव में हानिकारक, अनियंत्रणीय तथा उपायों के मौजूदा साधनों को चुनौती देने वाला के रूप में अध्ययन किया जाता है, उसे ही मतलब उसी से उत्पन्न होता है क्या, जो है प्रतिबल होता है। वही एक व्यक्ति है बोरान। बोरान कहते हैं कि प्रतिबल एक ऐसी बहुआयामी प्रक्रिया है जो व्यक्तियों में वैसी परिस्थितियों के प्रति अनुक्रिया के रूप में होती है जो दैहिक एवं मनोवैज्ञानिक कार्यों को विघटित करता है या विघटित करने की धमकी देता है, वही आपका होता है प्रतिबल। कोलमैन महोदय कहते हैं कोई भी घटना जो मनुष्य पर दबाव डालती है तथा जिसके कारण व्यक्ति को समायोजन करना पड़ता है वही प्रतिबल होता है। ओके, काफर और एपली महोदय कहते हैं कि प्रतिबल व्यक्ति की वह अवस्था होती है जब वह प्रत्यक्षण करता है और उसकी सत्यनिष्ठा खतरे में होती है, तब वह अपनी सभी शक्तियों की उन्नति करके अपनी सुरक्षा करता है, यही प्रतिबल होता है। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। तो कोई घटना जो कि मनुष्य पर क्या करती है, दबाव डालती है और जिसके कारण से व्यक्ति जो होता है उसको समायोजन करना पड़ता है, उसको उसकी जो दबाव पड़ रहा है जिसके उसके ऊपर, उस दबाव का उसी दबाव में वो ढल जा रहा है, तो वही ढलने की प्रक्रिया ही क्या कहलाती है, वही आपका प्रतिबल कहलाती है। ठीक, ये बात क्लियर होगी आपकी। अगला प्रश्न आपके समक्ष आ चुका भाई, अगला प्रश्न आपके समक्ष आ चुका है, असामान्य मनोविज्ञान को परिभाषित कीजिए। प्रश्न बड़ा ही अच्छा है, देखते हैं भाई प्रश्न क्या है, प्रश्न आपका क्या है।
अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, असामान्य मनोविज्ञान को परिभाषित कीजिए। सातवां नंबर प्रश्न है, असामान्य मनोविज्ञान को परिभाषित कीजिए। तो असामान्य मनोविज्ञान की परिभाषा लिख लो भाई। एक व्यक्ति है किसकर, वो किस नहीं हो, दूसरी बात कर रहा हूँ मैं, किसकर, एक व्यक्ति है किसकर, तो किसकर कहते हैं भाई, किसकर महोदय कहते हैं असामान्य मनो मनोविज्ञान की परिभाषा को देते हुए कि असामान्य मनोविज्ञान मनोविज्ञान की एक विशिष्ट शाखा होती है जो व्यक्तित्व संबद्ध अशांति तथा व्यवहार रोगों का अध्ययन करती है। क्या? असामान्य मनोविज्ञान मनोविज्ञान की एक विशिष्ट शाखा होती है जो व्यक्तित्व संबंध अशांति तथा व्यवहार रोगों का अध्ययन करती है। दूसरे एक व्यक्ति हैं इमेरी, और इमेरी महोदय कहते हैं कि मानसिक रोगों के अध्ययन में मनोवैज्ञानिक का उपयोग ही असामान्य मनोविज्ञान कहलाता है। क्या? मानसिक रोगों के अध्ययन में मनोविज्ञान का जो उपयोग किया जाता है और उपयोग असामान्य मनोविज्ञान ही कहलाता है। वही उपयोग जो कि मनोविज्ञान का उपयोग हम मानसिक रोगों के अध्ययन के लिए करें तो उसी को हम क्या कहते हैं, मनोविज्ञान, मतलब मनो जो है असामान्य मनोविज्ञान कहते हैं। एक व्यक्ति है स्ट्रेंज, स्ट्रेंज महोदय असामान्य मनोविज्ञान की परिभाषा को देते हुए कहते हैं कि असामान्य मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वैसी शाखा होती है जिसका संबंध विकृत व्यवहारों के निदान करने से होता है, विकृत व्यवहारों के वर्गीकरण करने से होता है, उपचार करने से होता है, उनकी व्याख्या करने के लिए उपयुक्त सिद्धांतों से होता है। ऐसा किसने कहा? स्ट्रेंज महोदय ने कहा। तो ये कई परिभाषा हमने आपको बता दी, तो क्लियर हो गई होगी बातें उसमें तो। और अगला प्रश्न देखते हैं भाई, अगला प्रश्न आपके समक्ष है, सातवां नंबर प्रश्न है, उन्मादी विकृति के लक्षण बताइए। उन्मादी विकृति के क्या लक्षण हो सकते हैं, इसको बताइए मेरे प्यारे दोस्तों। तो उन्मादी विकृति के क्या लक्षण है? पहला लक्षण होता है उन्मादी विकृति का कि बढ़ा हुआ आत्मसम्मान। तो उन्मादी विकृति जो होती है उसमें आत्मसम्मान क्या होता है, बढ़ जाता है। दूसरी बात क्या होती है, इसमें नींद की कमी आने लगती है। उन्मादी विकृति में, उन्मादी विकृति का एक लक्षण है कि जो है क्या होता है, आत्मसम्मान बढ़ जाता है, नींद में कमी आ जाती है। तीसरा क्या होता है, पहले की तुलना में व्यक्ति बातूनी अधिक हो जाता है, खूब बात करेगा जम करके। जैसे आप इस समय देखते होंगे राजनीति वाले जो व्यक्ति हैं खूब बात करते हैं ना, ये भाजपा आए, कोनो कहेगा भाजपा का नाम कहाँ यार, अब सपा आएगी अब की बात, कोनो कहेगा नहीं नहीं कांग्रेस है, कोनो कह रहा कि नहीं कि वो बसपा आ जाएगी। तो इस प्रकार से लोग बत खूब बात करते हैं। राजनीति वाले आप देखेंगे कुछ व्यक्ति ऐसे होते छठे छठे चाय की दुकान पर बैठेंगे, पेपर पढ़ेंगे और खूब राजनीति करेंगे वहीं पर बैठ करके, मतलब खूब बात करेंगे, तो बातूनी। तो पहले की तुलना में बातूनी अधिक होना ये उन्मादी विकृति का लक्षण है। चौथा लक्षण इसका ये है कि विचारों का उड़ान होना। क्या? विचारों का उड़ान होना, मतलब बहुत ज़्यादा बातें बड़ी बड़ी करना, ये सब चीज़ें। पांचवी बात क्या है कि ध्यान भंग हो जाता है, ये ध्यान भंगता भी इसका एक लक्षण है, किसका? उन्मादी विकृति का। और छठवां इसका लक्षण है मांसपेशीय क्रियाओं के द्वारा होता है, जैसे कि लैंगिक क्रिया और लाभ रहित व्यवसाय में लाभ आदि में वृद्धि होना, ये सब क्या है, ये सब उन्मादी विकृति के लक्षण है। ओके, आगे समझते हैं। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, आठवां नंबर, नौवां नंबर प्रश्न है, सामूहिक पागलपन क्या है? प्रश्न क्या है आपके समक्ष भाई, सामूहिक पागलपन क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न क्या है, सामूहिक पागलपन क्या है? सामूहिक पागलपन मतलब होता है कि जब कोई, लिखेंगे आप कि जब कोई व्यक्ति ऐसा गुण या आदत अपनाता है, जब कोई व्यक्ति ऐसा गुण या आदत अपनाता है जिसे समाज पसंद नहीं करता, क्या? जिसे समाज नहीं पसंद करता है, जब इस प्रकार का गुण, इस प्रकार का कोई आदत किसी व्यक्ति जो होता है, कोई व्यक्ति जब ऐसे व्यवहार को, ऐसे गुण को या ऐसी आदत को अपना लेता है जिसे समाज बिल्कुल भी पसंद नहीं करता, तो इस प्रकार के व्यवहार को सामूहिक पागलपन की संज्ञा दी जाती है। ठीक है, जैसे कभी-कभी लोग ऐसा फैशन अपना लेते हैं जिसे समाज मजाक समझता है। जैसे कि पहले लोग बाल कटवा देते, बाल में कोनो दिल बनवा लिया, एक तरफ का बाल चुंडा करवा लिया, दूसरे तरफ का एकदम से जीरो करवा लिया और बीच में खड़ा कर लिया, एकदम से जान पड़ रहा है कि हाँ अभी अभी उसमें जो है चिड़िया चिड़िया ने करके क्या करा है, बाल को खड़िया दिया हो। तो पहले ये ये क्या है, ये सामूहिक पागलपन ही इसी इसी को कहते हैं। कैंची मरवा लिया उसमें बाल में खूब ज़्यादा कट करवा लिया, ये कर लिया, दाढ़ी इसे छुड़वा ली और थोड़ा सा छोड़ दिया उसमें से, तो ये सब क्या है, ये सब जो है सामूहिक पागलपन की श्रेणी में पहले आ सकता था, लेकिन अब तो आम बात हो गई, सभी लोग ऐसा करवाने लगे हैं फैशन के तौर पर। और सब जब समाज उसके मजाक समझता है, जैसे कि कुछ युवा वर्ग जो हैं अब ऐसा पैंट पहनने लगे हैं जो कई जगह पर फटा हुआ दिखाई पड़ता है, आप देखेंगे तो उस पर जो है जो है चकती लगी होती है। और इसी प्रकार कुछ युवा लोग अपना बाल नए फैशन में कटवाने लगे हैं, ऊपर थोड़ा सा बाल छोड़ देंगे और सर के किनारे किनारे काफ़ी छोटा कर लेंगे। इसे क्या कहा जाता है, सामूहिक पागलपन की संज्ञा दी जा सकती है। हमने आपको बताया कि सामूहिक मतलब समूह की इच्छा अनुसार या समाज के अनुरूप कोई निर्णय ना लिया जाए तो इसे सामूहिक पागलपन कहा जाता है। ठीक, जिसे समाज मान्यता ना देता हो या मान्यता देता भी हो या समाज उसको मतलब कि अभी तक वैसा कोई ना किया हो और तुम आप मतलब कि आप ऐसा कर लें। ऐसे पहले समाज में जो है अगर पैंट फट जाता था तो उस पर चकती लगा दो तो लोग पहनना एक प्रकार से पसंद नहीं करते थे। तो ऐसा पैंट अब लोग पहनते हैं, फटा हुआ पैंट उस पर रफ्फू करवा लेते हैं, मतलब कि रफ्फू क्या जो है पट फटे हुए पैंट वहाँ से लेते हैं, डैमेज पैंट। बस एक बार कोई हीरो हीरोइन पहन के चल दे बस, दोबारा अगर कोई जो है हीरो आ जाए और लोअर में जो है एकदम से बताओ कोई लोअर पहने हैं, उस लोअर में जो है बेल्ट लगा करके अगर कोई पिक्चर बना ले, कोई मूवी बना ले, तो पूरी की पूरी जो जितनी जो जनता है वो खूब जो है बेल्ट में जो है उसमें लगा लेगी, लोअर में बेल्ट लगा लेगी। ठीक, तो ये चीज़ है। जैसे आप देखे होंगे कि पुष्पा पुष्पा मूवी जो है उसमें एक हाथ वो ऊपर किए रहता है जो अल्लू अर्जुन होता है। अब बहुत सारे लोग जो है एक हाथ ऊपर करके ऐसे चलने लगते हैं, उसमें फैशन बना लिया। अरे वो तो कमा के निकल गया और तुम लोग उसमें जो है हाथ उठा के घूम रहे हो, उसमें दिक्कत हो जाएगी। और हाथ उठा के घूमोगे तो आप जो है हाथ में दर्द भी होने लगेगा कुछ देर बाद। और जो है चप्पल निकल जाती है उसकी, एक जो है डांस करता है श्री बल्ली, तो ये गाना वाले, तो उसमें क्या होता है कि बहुत सारे लोग जो है अब जो है ऐसे ऐसे चलेंगे और चप्पल निकल जाएगा। तो ये सब कई चीज़ें हैं, ठीक। बड़ा बड़ा बाल रख लो, दाढ़ी रख लो, ऐसे ऐसे खूब ज़्यादा, तो ये सब क्या है, समाज के खिलाफ, मतलब समाज की इसको मजाक बना लेगा। समाज के लोग देख करके जो है मतलब कि हंसी उड़ाई है, मजाक उड़ाई है खूब, और कहें ये आएगा पगलवा कहाँ से, देखो इसको थोड़ा सा बाल और खड़िया का आएगा। <laughs> तो ये चीज़ होती है, ठीक है। क्लियर हो गई बात भैया, क्लियर हो गई बात। तो आगे समझते हैं। तो इसी को सामूहिक पागलपन कहा जाता है। और दसवां आपका सामाजिक दुर्भीति क्या है। सामाजिक दुर्भीति क्या होती भाई, तो जिसमें व्यक्ति को अन्य व्यक्तियों की उपस्थिति का सामना करना पड़ता है, व्यक्ति को ऐसी परिस्थिति से यह डर लगने बना रहता है कि उसका मूल्यांकन जो होगा वो लोग करेंगे, वह ऐसी परिस्थितियों से दूर हटना चाहता है, वह चिंतित नजर आता है, इसे सामूहिक दुर्भूति कहते हैं। मतलब कहने का मतलब ये है कि कहनो अगर कोई काम आप करने जा रहे हैं और कोई काम आपने ऐसा कर दिया जिससे आपको लगेगा कि हाँ इसका हमारा मूल्यांकन जो होगा कोई दूसरा करेगा और लोग क्या कहेंगे। जैसे कहते हैं ना कि लोग तो कुछ कहते रहेंगे, लोगों का काम है कहना, तो लोग तो कहते रहेंगे, आपको जो करना है वो करिए। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उसी से डर जाते हैं, चिंतित रहते हैं कि हाँ लोग क्या कहेंगे, ये होगा वो होगा, ऐसा होगा ये होगा, उसी को सामाजिक दुर्भीति के नाम से जाना जाता है। ओके, सामाजिक दुर्भीति क्या है कि आप कोनो काम करो उस पर प्रतिक्रिया, कोई कमेंटबाजी जो है लोग करेंगे, कहेंगे अबे तुम यार बेकार हो, ऐसा ऐसा कार्य किया, ये चीज़ वो चीज़, ऐसा, यही होती है आपकी क्या सामाजिक दुर्भीति। समझ में आ गई बातें, सामाजिक दुर्भीति क्लियर हो गई आपकी। आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए मेरे प्यारे दोस्तों, आगे बढ़ते हैं अब हम। अगला प्रश्न आपके समक्ष आ चुका है। यहाँ पर देखेंगे सभी प्रश्न यहाँ पर आपको करने अनिवार्य हैं। खंड बा है ये, दो शब्दों में आपको प्रश्न के उत्तर लिखने हैं। और ये आपको बता दें कि इसमें मज़ेदार बात यह है कि दूसरा प्रश्न जैसे यहाँ पर फ्रायड के मनोगयात्मक मतलब कि मनोगत्यात्मक पहलू का उदाहरण सहित वर्णन कीजिए, ये प्रश्न दिया है। तो और करिए दूसरा प्रश्न इसके स्थान पर दिया है कि दुर्भीति अर्थात फोबिया से आप क्या समझते हैं, इसके लक्षण एवं प्रकार बताइए। तो चाहे ये करें चाहे ये लिख दें, दोनों में से एक ही करना है आपको, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो यही समझते हैं भाई। पहला प्रश्न आपके समक्ष है, मतलब दूसरा नंबर प्रश्न है, फ्रायड के मनोगत्यात्मक पहलू का उदाहरण सहित वर्णन कीजिए, या अगर आपसे प्रश्न पूछता कि मनोलैंगिक विकास की अवस्थाओं का वर्णन कीजिए, तो कोई भी प्रश्न पूछे तो आप आसानी से इस प्रश्न के उत्तर में बता सकते हैं। तो मनोविश्लेषण सिद्धांत जो है जो मनोज्ञात्मक पहलू है फ्रायड का, फ्रायड महोदय ने खास करके बात की जाए तो व्यक्ति के मनोलैंगिक विकास की पांच अवस्थाओं के बारे में बताया है। अब पांच अवस्थाएं कौन कौन सी हैं उसको आपको सुन लीजिए। पहली अवस्था है मुखीय अवस्था, दूसरी अवस्था है गुदीय अवस्था, तीसरी अवस्था है भाई आपकी जो है लैंगिक अवस्था, चौथी अवस्था है अदृश्य अवस्था और पांचवी अवस्था है आपकी जननेंद्रिय अवस्था। और तो पहली अवस्था में क्या होता है, बाल्यकालीन कामुकता की प्रथम अवस्था जो होती है उसी को मुखी अवस्था कहा जाता है, जो एक वर्ष तक चलती है। जब बच्चा छोटा होता है, एक साल का तक होता है, तो उसी अवस्था को मुखी अवस्था कहा जाता है। और इस अवस्था में कामुकता जो होती है लिबिडो मुख के क्षेत्र में केंद्रित होती है। और इस अवस्था का बालक काम संबंधी आनंद अपने मुख से माता का स्तनपान करके और कभी कभी स्तन को दांतों से काट करके जो है लेता है। इस स्थिति को फ्रायड ने स्थिरीकरण कहा है और इस स्थिरीकरण के कारण भविष्य में व्यक्ति मुख की उस उन अनेक क्रियाओं को संपन्न करता करना चाहता है जिससे उसे सुखद अनुभूति होती है। और इस प्रकार फ्रायड ने इसे बाल्यकालीन काम संबंध बताया है। तो बाल्यकालीन काम संबंध जो होता है, अपनी माता का स्तनपान जब बच्चा करता है तो जो जो है एक प्रकार से जो दूध पीता है तो उसी में जो है जो है स्तनपान करते समय जो उसको जो है आनंद की अनुभूति होती है, वो उसकी पहला जो है एक प्रकार से काम जो है वासना उसकी जो होती है वो मुख के माध्यम से करता है, इसीलिए इसको मुखी अवस्था फ्रायड ने कहा है। ठीक, और दूसरी बात फ्रायड की कौन सी अवस्था है भाई, गुदीय अवस्था। गुदीय अवस्था में क्या होता है, जीवन के दो वर्षों को, मतलब कि जब बच्चा दो वर्ष का हो जाए, मतलब दो वर्ष के आसपास का, पहले से दूसरे वर्ष का जो एज होती है उसको उसको फ्रायड ने गुदीय अवस्था कहा है। इसमें क्या होता है, बालक की काम शक्ति मुख से हट करके गुदा क्षेत्र में केंद्रित हो जाती है। तब बालक गुदा के उद्दीपन होने पर मल विसर्जन जब करता है, मतलब अर्थात जब जो है जो है चाहे वो लेटरिन करे चाहे या फिर कोई पेशाब करे, तो उससे वो आनंद की अनुभूति करता है बच्चा। तो एक प्रकार से इस अवस्था में बच्चा या मतलब कि या निसंकोच मल त्याग करता है और वह मल त्यागने की क्रिया को नियंत्रण में रखता है। इन दोनों स्थितियों में क्या करता है, वो सुख की अनुभूति करता है और यही उसकी जो है गुदीय अवस्था की जो है एक प्रकार से उसकी काम वासना की पूर्ति गुदीय अवस्था से होती है, मल विसर्जन के तदुपरांत होती है। ये दूसरी अवस्था में होती है, गुदीय अवस्था। तीसरी अवस्था मनोगत्यात्मक जो है मनोलैंगिक विकास सिद्धांत के अंतर्गत फ्रायड कहता है लैंगिक अव्यवस्था, मतलब लैंगिक अवस्था। इसमें क्या होता है, तीसरे वर्ष के अंत से पांचवें वर्ष के अंत तक चलने वाली जो प्रक्रिया होती है, जो अवस्था होती है बच्चे की, उसी अवस्था को लैंगिक अवस्था के नाम से जाना जाता है। और इस अवस्था में काम शक्ति बालक के जनन केंद्रों मतलब जननेंद्रियों के में केंद्रित हो जाती है और वह जननेंद्रिय के उद्दीपन से आनंद की अनुभूति कर लेता है बच्चा।
बालक के माता पिता ही उसकी काम वासना के केंद्र बन जाते हैं। इस समय क्या होता है, फ्रायड का मत है कि इस अवस्था में क्या होता है, बच्चों में इडिपस ग्रंथ की विकसित होती है, इडिपस ग्रंथि विकसित हो जाती है। इडिपस ग्रंथि के विकसित हो जाने से क्या होता है कि जो पुत्र होता है वो अपनी माता से प्रेम करता है और जो जो एक प्रकार से जो पुत्री होती है अपने पिता से प्रेम करती है। मनोविज्ञान ये कहता है फ्रायड, फ्रायड कहता है कि जो है माता, जो है बच्चे का पहला प्यार जो होता है वो लड़के का, किसी भी लड़के का पहला प्यार उसकी माता होती है और किसी लड़की का पहला प्यार उसका पिता होता है। और इडिपस ग्रंथि के विकसित हो जाने से ये चीज़ होती है। तो बालक माँ के प्रति और बालिका पिता की तरफ आकृष्ट होते हैं। ये तीन से और पाँच साल के अंत तक की अवस्था के बारे में बताया किसने, जो है मनो जो एक प्रकार से गत्यात्मक जो है व्यक्ति, उसका क्या नाम है, जो सिद्धांत दिया है मनोगत्यात्मक, फ्रायड। ओके, सिगमंड फ्रायड इनका पूरा नाम है। सिगमंड फ्रायड जो है ये बड़े ही फेमस, बात की जाए तो मनोविज्ञान शास्त्री रहे हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, ये बड़े फेमस हैं, हर क्षेत्र में इन्होंने अपने विचारों को दिया है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। चौथी जो इनकी अवस्था है भाई, वो अवस्था इन्होंने आदृश्यामूलक मतलब आदृश्य अवस्था कहा है। तो इसमें क्या होता है, बालक के मनोलैंगिक विकास में छः से बारह वर्ष के बीच की एक ऐसी अवस्था आती है जिसमें उसकी काम शक्ति आदृश्य सी हो जाती है, मतलब इसमें काम शक्ति उसकी नहीं एक प्रकार से दिखाई पड़ती है और ना ही वो दिखाई देना चाहता है। और इस अवस्था में क्या होता है, बालक थोड़ा बहुत अंतर्मुखी हो जाता है। इस अवस्था में बालक जो होता है बालकों के साथ रहना पसंद करता है और बालिकाएँ बालिकाओं के साथ, अर्थात बालक मतलब लड़के जो होते हैं लड़के की तरफ और लड़कियाँ जो होती हैं लड़कियों से दोस्ती करती हैं। छः से बारह वर्ष के लड़के क्या होते हैं, छोटे छोटे बच्चे जो होते हैं आपस में मित्रता करते हैं, लड़के लड़के की तरफ और लड़कियाँ लड़कियों से आकृष्ट होती हैं। और क्या होती हैं, इसके कारण क्या होता है, कभी-कभी आप देखते हैं स्कूल स्कूल में जब आप छः से बारह वर्ष की अवस्था में हो, छोटे-छोटे हैं और आप स्कूल में पढ़ रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, लड़कियों से झगड़ा कर लेंगे और लड़कों से एक प्रकार से मित्रता करेंगे, होता नहीं है, तो वही चीज़ होती है। तो इससे क्या होता है कि मतलब कि झगड़ा भी हो जाता है, तंग करते हैं एक दूसरे को बालक बालिकाएं परस्पर, तो ये चीज़ें होती है, ठीक। और पांचवी अवस्था जो इन्होंने बताई है जननेंद्रिय अवस्था। मनोलैंगिक विकास की अंतिम अवस्था में काम शक्ति बालक के जननेंद्रियों में केंद्रित हो जाती है, जिसका उपयोग वह विपरीत यौन समागम एवं संतान उत्पत्ति हेतु करता है। और उस पर यौन आचरण 20-21 वर्ष की अवस्था में पहुँच जाने पर ही संभव हो पाता है। लगभग 12 से 18 वर्ष के बीच की अवस्था में किशोर बालक बालिकाओं के भीतर एक बार फिर काम चेतना का जागरण हो जाता है और इस अवस्था में किशोर बालक आत्मनिर्भर बन करके अपने निर्णय स्वतंत्र रूप से लेने लग सकते हैं। तो ये एक प्रकार से जननेंद्रिय अवस्था थी इसकी। तो ये हमने आपको बता दी। अब जो है अगला प्रश्न देख लेते हैं भाई। अब आपको बता दें मेरे प्यारे दोस्तों कि अगले इन सभी प्रश्नों के उत्तर मैं आपको देने का प्रयास करूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तो आप लोग जो है हालांकि देख लीजिए। दुर्भीति फोबिया से आप क्या समझते हैं, अर्थात दुर्भीति यानी फोबिया से आप क्या समझते हैं, इसके लक्षण और प्रकार बताइए भाई। प्रश्न बड़ा ही अच्छा है।
दुर्भीति पूछ रहा है दुर्भीति क्या है, अर्थात फोबिया क्या। तो इसे आपको बता दूं दुर्भीति के बारे में, दुर्भीति एक बहुत ही सामान्य चिंता विकृति होती है जिसमें व्यक्ति किसी ऐसे विशिष्ट वस्तु या पारिस्थितिकी मतलब पारिस्थिति से सतत एवं असंतुलित मात्रा में डरता है जो वास्तव में व्यक्ति के लिए खतरा ना के बराबर उत्पन्न करता है। जैसे किसी व्यक्ति में मकड़ा से दुर्भीति उत्पन्न होती है, मतलब एलर्जी इसको कहते हैं आप, ठीक, ये चीज़ है। तो सेलिगमैन व्यक्ति हैं एक, उन्होंने दुर्भीति को परिभाषा देते हुए दुर्भीति की कहा कि दुर्भीति एक सतत डर होती है, अर्थात लगातार डरना, किसी चीज़ से लगातार डरना ही दुर्भीति कहलाती है, जो खतरा के वास्तविकता के अनुपात से परे होता है तो उसी को दुर्भीति कहा जाता है। दुर्भीति के कई लक्षण हैं, लक्षण पूछा जा रहा है आपसे, लक्षण आप लिखेंगे। दुर्भीति के कई लक्षण हैं। पहला लक्षण ये है कि दुर्भी मतलब व्यक्ति समझता है कि डर अत्यधिक होगा, व्यक्ति क्या समझता है, डर अत्यधिक है, पहले पहला लक्षण। दूसरा लक्षण ये है इसका दुर्भीति का कि व्यक्ति दुर्भीति उत्पन्न करने वाली परिस्थिति से दूर रहना पसंद करता है, जिससे उसको डर लगता है उन वस्तुओं से वो दूर रहना पसंद करता है, ये बात भी ध्यान रखेंगे। तो ये इसके लक्षण हैं। अब प्रश्न अगला क्या कह रहा है कि दुर्भीति के प्रकार बताइए। तो प्रकार आप क्या बताएंगे भाई, दुर्भीति जो है कई प्रकार की होती है लगभग। पहली दुर्भीति है आपकी विशिष्ट दुर्भीति। विशिष्ट दुर्भीति एक ऐसा असंगत डर होता है जो विशिष्ट वस्तु या परिस्थिति की उस उपस्थिति से ही उत्पन्न हो जाता है। जैसे कि कोई व्यक्ति बिल्ली से डरता है तो कोई कुत्ते से डरता है, कोई बाघ से डरता है तो कोई हिरन से डरता है, कोई भैंस से डरता है, कोई गाय से डरता है, कोई कुत्ते से डरता है। तो अलग अलग व्यक्ति अलग अलग चीज़ों से डरते हैं, तो ये विशिष्ट दुर्भीति हो गई। इसमें जैसे कि कुछ लोग पशु दुर्भीति, कुछ लोग पशुओं से डरते हैं, जैसे कि सांड, गधा, घोड़ा, इन सब से डरें तो वो पशु दुर्भीति होगी। दूसरी आजीवित वस्तु से उत्पन्न दुर्भीति, जैसे कि आंधी से कोई बहुत सारे व्यक्ति डर लगते हैं, किसी को तूफान से डर लगता है, किसी को आग से डर लगता है, किसी को भीड़ से, किसी को अकेलेपन से डर लगता है। तो ये सब चीज़ें क्या होती हैं, आजीवित वस्तुओं से उत्पत्ति दुर्भीति जो होती है। और तीसरी बात आप सकते हैं विशिष्ट दुर्भीति का तीसरा जो खंड है उसमें बीमारी एवं चोट से संबंधित दुर्भीति, जैसे कि कुछ कोई व्यक्ति, बहुत सारे लोग मृत्यु से डरते हैं, बहुत सारे लोग कैंसर से डरते हैं, बहुत सारे लोग यौन रोगों से डरते हैं कि कहीं ना कहीं पे एड्स तो नहीं हो जाएगा मुझे, ऐसे इस प्रकार से। तो अलग अलग व्यक्ति जो होते हैं अलग अलग तरीके से डरते हैं। और बहुत सारे लोग जो है रक्त दुर्भीति अर्थात खून को देख करके डर जाते हैं बहुत सारे लोग। तो ये चीज़, ये सब दुर्भीति के अंतर्गत आती है। तो विशिष्ट दुर्भीति में चार खंड होती है आपकी, ठीक। अब और भी दुर्भीतियाँ होती हैं। दूसरी दुर्भीति कौन सी होती है आपकी, जो है एगोराफोबिया हो गई, ठीक। तीसरी क्या हो गई भाई आपकी, सामाजिक दुर्भीति होती है। चौथी क्या, भीषका दुर्भीति। पांचवी क्या, सामान्यीकृत चिंता विकृति होती है। और छठवीं कौन सी विकृति होती है आपकी, तो मनोग्रास्ती बाध्यता विकृति होती है या दुर्भीति। और आठवीं कौन सी होती है, तीव्र तनाव विकृति। तो ये चीज़ आप समझ लीजिए, ओके। इतनी बात क्लियर होगी, आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न तीसरा नंबर, मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारकों की व्याख्या कीजिए। मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से भाई? पहला कारक आपका कौन सा है? पहला कारक यही है, वंशानुक्रम का प्रभाव होता है मानसिक स्वास्थ्य पर। एक व्यक्ति है कुप्पू स्वामी। कुप्पू स्वामी कहते हैं कि बालक दोषपूर्ण वंशानुक्रम में मानसिक निर्बलता, एक विशेष प्रकार का मानसिक स्वास्थ्य और कुछ मानसिक एवं स्नायु संबंधी रोग प्राप्त करता है। फलस्वरूप वह समायोजन करने में कठिनाई का अनुभव करता है। कहने का मतलब यह है कि अगर आपका इन्वायरमेंट, अगर वंशानुक्रम आपका ठीक ठाक नहीं है तो उससे क्या हो जाएगा, मानसिक निर्बलता उत्पन्न हो जाती है बच्चे में। तो वंशानुक्रम का प्रभाव पहला। दूसरा क्या, शारीरिक स्वास्थ्य का प्रभाव। शारीरिक स्वास्थ्य को मानसिक स्वास्थ्य का आधार माना जाता है। यदि बालक का शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा नहीं है तो उसके मानसिक स्वास्थ्य का अच्छा ना होना स्वाभाविक ही बात है। जैसा कि कहा गया है कि अच्छे मस्तिष्क में अच्छे जो है जो है अच्छे शरीर में अच्छे मस्तिष्क का विकास होता है या स्वस्थ शरीर में स्वस्थ जो है मस्तिष्क का विकास होता है। तो ये बात ध्यान रखेंगे। दूसरा क्या है भाई, कारक कौन से हैं मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारक कौन से? दूसरा कारक है शारीरिक स्वास्थ्य। ओके, शारीरिक स्वास्थ्य का भी प्रभाव पड़ता है मानसिक स्वास्थ्य पर। और तीसरा आप कारण कारक में बता सकते हैं, तीसरा कारक कौन से भाई? तीसरा कारक कौन? तो तीसरा क्या होता है भाई? तीसरा आपका होता है शारीरिक दोषों का प्रभाव। पहला क्या हमने बताया आपको? पहला हमने आपको बताया होगा, पहला हमने बताया वंशानुक्रम का प्रभाव। दूसरा शारीरिक स्वास्थ्य पर का मानसिक मतलब शारीरिक स्वास्थ्य का प्रभाव पड़ता है, मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं। ओके, तीसरा क्या मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारक हैं? शारीरिक दोषों का प्रभाव। तो शारीरिक दोष जो होते हैं उस उसके समायोजन के लिए उत्तरदायी होते हैं किसके? मानसिक स्वास्थ्य के। गंभीर शारीरिक दोष बालक में हीनता की भावनाएँ उत्पन्न करके समायोजन की समस्याएँ उपस्थित कर सकते हैं। ठीक, चौथा जो इसका कारक है मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारक में समाज का प्रभाव। तो समाज का अभिन्न अंग होने के कारण से बालक पर उसका व्यापक प्रभाव पड़ना स्वाभाविक ही बात होता है। और यदि समाज का संगठन दोषपूर्ण होता है तो बालक के मानसिक स्वास्थ्य पर उसका विपरीत प्रभाव पड़ना आवश्यक होता है। और समाज के आंतरिक झगड़े, धार्मिक और जातीय संघर्ष, विभिन्न समूहों के राजनीतिक दांव पेच, धनी वर्गों के संकीर्ण स्वास्थ्य स्वार्थ, निर्धन वर्गों की आधारभूत आवश्यकताओं की पूर्ति की मांग, व्यक्तिगत सुरक्षा और स्वतंत्रता का अभाव, ये सभी बातें बालक में मानसिक तनाव उत्पन्न कर देती हैं। परिणाम रूप से या परिणामतः उसके मानसिक स्वास्थ्य पर विकास, उसका जो मानसिक स्वास्थ्य का होता है उसका विकास अवरुद्ध हो जाता है। और ये सभी कारक उस, उस पर क्या है भाई, उत्तरदायी हैं। और पांचवा जो है इसका उत्तरदायी कारक कौन सा हो सकता है भाई? पांचवा आपका उत्तरदायी कारकों में आप लिख सकते हैं क्या, परिवार का प्रभाव। परिवार जो होता है बालक के मानसिक स्वास्थ्य पर बहुमुखी प्रभाव डालता है। परिवार का विघटन, परिवार का अनुशासन, परिवार की निर्धनता, इन सभी का प्रभाव, इन सभी का प्रभाव किस पर पड़ता है? बच्चे पर पड़ता है। और बच्चे पर जब पड़ेगा तो उसके मानसिक स्वास्थ्य पर जाहिर सी बात है प्रभाव पड़ेगा। विद्यालय का प्रभाव भी पड़ता है भाई बच्चे पर। छठवां लिख दीजिएगा विद्यालय का प्रभाव। विद्यालय का प्रभाव, उसमें विद्यालय का कैसा पाठ्यक्रम है उसका प्रभाव, शिक्षण विधियाँ कैसी हैं विद्यालय की, कक्षा का वातावरण कैसा है वहाँ की, परीक्षा प्रणाली क्या है, शिक्षक का व्यवहार कैसा है, इन सभी के द्वारा मानसिक स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ता है बच्चे के। ओके, तो ये सभी कारक उत्तरदायी हैं, हमने आपको बता दिए। अगला प्रश्न देखते हैं भाई। अगला प्रश्न आपके समक्ष और करके दिया है, सामान्य व्यवहार एवं असामान्य व्यवहार में अंतर बताइए। सामान्य व्यवहार और असामान्य व्यवहार में क्या अंतर होते हैं, यही आपसे प्रश्न पूछा गया है। तो पहले, पहला अंतर सुनिए सामान्य और असामान्य व्यवहार में। पहला अंतर ये होता है कि सामान्य व्यवहार हमेशा सूझपूर्ण होते हैं। क्या? सामान्य व्यवहार हमेशा सूझपूर्ण होता है। एक सामान्य व्यक्ति को इस बात की स्पष्ट सूझ होती है कि वह क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है और क्यों कर रहा है, उसे कौन सा व्यवहार किस परिस्थिति में करना चाहिए, उसे नैतिक अनैतिक का भी ज्ञान होता है किसको, समान व्यवहार को, या समान व्यवहार मतलब सामान्य व्यवहार का जो व्यक्ति होता है उसको। जबकि जो असामान्य व्यवहार का व्यक्ति होता है मेरे प्यारे दोस्तों, जो असामान्य व्यवहार का व्यक्ति होता है, जो असामान्य व्यवहार का व्यक्ति होता है उसमें इन गुणों की कमी पाई जाती है जो हमने अभी भी आपको बताई सामान्य व्यवहार में। असामान्य व्यवहार को ना के बराबर नैतिक अनैतिक एवं सही गलत में अंतर की सूझबूझ नहीं होती है। तो ऐसे व्यवहार जिनमें अनैतिक मतलब कि जो है सही गलत की सूझबूझ ना हो, वो असामान्य व्यवहार कहलाते हैं। तो दूसरा पहला अंतर हो गया आपका। दूसरा अंतर होता है भाई, तो सामान्य व्यवहार जो होता है, सामान्य व्यक्ति अपने परिवार, पड़ोस, मित्रों के साथ सौहार्दपूर्ण अर्थात जो है अच्छे तरीके से व्यवहार करता है, अच्छे सामाजिक संबंध रखता है अपने जो है परिवार या पड़ोस के साथ और मित्रों के साथ। ऐसे व्यक्ति जो होते हैं सामान्य व्यक्ति, वो समाज के नियमों को मानते हैं, समाज के रीति रिवाजों का, इन सभी का क्या करते हैं, आदर करते हैं, उनका पालन करते हैं। जबकि जो असामान्य वाले व्यवहार वाले व्यक्ति होते हैं, अर्थात असामान्य जो व्यक्ति होता है वो सामाजिक नियमों एवं रीति रिवाजों को अनदेखी करके उस जो है उसका व्यवहार करते हैं, मतलब कि उसको नहीं मानते हैं। और ऐसे व्यक्तियों की दुनिया अपनी निजी होती है जो वास्तविक वा, सामाजिक वातावरण से अलग होती है। तो ये दूसरा अंतर हो गया। तीसरा अंतर इन दोनों में यह है कि सामान्य व्यक्तियों का सांवेगिक व्यवहार संतुलित एवं नियंत्रित होता है, जबकि असामान्य व्यक्तियों के व्यवहारों में अस्थिरता एवं अपरिपक्वता दिखाई पड़ती है। ठीक है, चौथा अंतर इन दोनों में ये है मेरे प्यारे दोस्तों कि सामान्य व्यक्तियों को वास्तविकता का पूर्ण ज्ञान होता है और वह हमेशा अपने व्यवहार एवं क्रियाओं को सामाजिक मानकों की वास्तविकता के अनुकूल बनाए रखते हैं ताकि समाज के नियम के खिलाफ कोई बात या फिर कोई स्थिति ना पनप सके। जबकि जो असामान्य व्यवहार वाले व्यक्ति होते हैं उनका व्यवहार काल्पनिक होता है और अवास्तविकता से ओतप्रोत होता है और वह अपने हकीकत से ज़िंदगी से दूर, मतलब वो अपने हकीकत से ज़िंदगी से दूर रहता है। तो ये बात जो है असामान्य व्यवहार के लिए फॉलो होती है। पांचवा अंतर इसका लिख सकते हैं आप कि सामान्य व्यक्ति का व्यवहार ना तो विचित्र होता है और ना ही उटपटांग होता है। और ऐसे व्यक्ति जो होते हैं, सामान्य व्यक्ति जो होते हैं, उनके व्यक्तियों में सोचने के जो ढंग होते हैं, जो व्यवहार करने के तरीके होते हैं, उनमें संगत मतलब कि संगतता पाई जाती है, अर्थात ठीक ठाक मात्रा में वो सोचते हैं, अच्छा चीज़ें सोचते हैं, अच्छे तरीके से कार्य करते हैं जो सामान्य व्यक्ति होते हैं। जबकि जो असामान्य व्यक्ति होता है वो व्यवहार एकदम से उसका व्यवहार बेतुका होगा, उटपटांग व्यवहार करेगा और उसका व्यवहार कैसा होगा, असंगत होगा, संगत नहीं होगा। जबकि समान व्यक्तियों का व्यवहार संगतता पाई जाती है उनके व्यवहारों में, जबकि इसमें असंगतता पाई जाती है। किसमें? असामान्य व्यवहार में। ये बात ध्यान रखेंगे। तो ये पांच अंतर अगर आप लिख देंगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं, आसानी से आपका काम हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, चौथा नंबर प्रश्न आपके समक्ष है, भीषिका विकृति पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। भीषिका विकृति क्या होती है भाई? भीषिका विकृति पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो भीषिका विकृति जो होती है चिंता विकृति का एक मुख्य प्रकार मानी जाती है और भीषिका विकृति में रोगी जो होता है अचानक तथा जो है अत्याख्य भीषिका या आतंक का दौरा उसको पड़ने लगता है। रोगी को जब इस प्रकार की अप्रत्याशित भीषिका दौरा बार बार अथवा सप्ताह में कम से कम एक या दो बार अवश्य पड़ता है, तब इसे डीएसएम चतुर्थ में भीषिका विकृति कहा जाता है। डीएसएम चतुर्थ में जो है विकृति के जो है परिभाषा को उसके बारे में बताने का प्रयास किया गया है, तो उसमें भीषिका विकृति की परिभाषा को देते हुए इस बात को कही गई है। और इस प्रकार स्पष्ट है कि भीषिका विकृति में अप्रत्याशित बारंबार भीषिका दौरा पड़ता है और भीषिका दौरा को डीएसएम चतुर्थ में तेरह मुख्य दैहिक संवेदनों में कम से कम चार दैहिक संवेदन की कोई व्यक्ति अनुभव करता है तो उसे भीषिका दौरा कहा जाएगा। और ये तेरह दैहिक संवेदन जो मुद्दे बताए गए हैं डीएसएम चतुर्थ में, उसके बारे में मैं आपको बताने का प्रयास करता हूँ। दौरा में इसमें भीषिका विकृति जो रोग है इसमें क्या क्या होता है इसको आप ध्यान सुनिएगा। इसमें क्या होता है, दैहिक संवेदन के जो कुछ लक्षण हैं, पहला लक्षण ये है डीएसएम चतुर्थ में बताया गया, पहला लक्षण है पसीना आएगा। क्या?
पसीना आना। तो जब दौड़ा पड़ेगा तब क्या आएगा भाई, पसीना आएगा। दूसरी बात क्या होगी भाई, हृदय गति का तीव्र हो जाना, मतलब हृदय की गति क्या हो जाएगी, तीव्र हो जाएगी। हृदय की धड़कनें आपकी क्या हो जाएंगी, बढ़ जाएंगी और कभी-कभी कम भी हो जाएंगी। तो हृदय की गति बढ़ेगी और कम होगी, कभी खूब बढ़ जाएंगी कभी खूब कम हो जाएंगी, दौड़ा जब पड़ेगा। तीसरी इसकी लक्षण ये है कि सांस की गति रुकने लगेगी या मंद होने का अनुभव होने लगेगा, सांस की गति धीमी धीमी प्रतीत होगी आपको, रुकने लगेगी। चौथा इसका लक्षण ये है कि मांसपेशियों में कंपन उत्पन्न हो जाएगा। जब भीसका आपको होगी, भीसका विकृति जब आपको होगी, भीसका माने दौड़ा एक प्रकार से समझ लीजिए, तो जैसे मिर्गी का दौड़ा आता है ठीक इसी प्रकार से यही होता है। तो भीसिका जो होती है, जब इस प्रकार की विकृति होती है किसी में तो क्या होने लगता है, दम घुटने लगता है। चौथी बात क्या होता है भाई, दम घुटने लगता है, दम घुटने का अनुभव होने लगता है। पांचवी बात जो बताई गई है डीएसएम चतुर्थ में जो है वो बताई गई है क्या कि छाती में दर्द होने लगेगा और तकलीफ होने लगेगी। सीने में क्या होने लगे भाई, सीने में दर्द होना प्रारंभ हो जाएगा। और छठवीं बात क्या है भाई इसमें, छठवीं बात बताई गई है कि जो है बेहोशी आने लगेगा, चक्कर आने का अनुभव आपको फीलिंग जो होगी कैसे होनी भाई, तो आपको चक्कर आने की फीलिंग होने लगेगी। सातवीं बात इसकी ये है इसमें भीसका विकृति में कि पेट में दर्द होगा और जो है मिचली का अनुभव होने लगेगा आपको, ठीक है, थोड़ा सा खट्टा खाने का मन इस प्रकार से थोड़ा सा मिचलन होने लगी, कहते हैं ना कि जी मिचलने लगता है, तो ठीक उस प्रकार से आपका होने लगेगा। और आठवीं बात इसकी ये है, सॉरी नौवीं बात क्या है, तो पहली हमने क्या बताई, पसीना आएगा। दूसरी क्या बताई हमने, हृदय गति का तीव्र और कम होना। तीसरी क्या बताई हमने, सांस की गति रुकने या मंद होने का अनुभव होने लगेगा आपको। चौथी बात क्या बताई, चौथी बात बताई मांसपेशियों में कंपन उत्पन्न हो जाएगा आपकी, ये नहीं बताया आपको। चौथी बात मांसपेशियों में कंपन उत्पन्न होगा। पांचवी बात दम घुटने का अनुभव होगा। छठवीं बात आपका क्या बताया हमने, छाती में दर्द या तकलीफ होगी। सातवीं बात क्या आपने हमने हमने बताई आपको, सातवीं बात बताई कि जो है बेहोशी आना या चक्कर आने का अनुभव होने लगेगा। आठवीं बात आप लिख लीजिएगा कि पेट में क्या होगा भाई, पेट में दर्द होगा और मिचली का अनुभव होने लगेगा। और नौवीं बात क्या है भाई, नौवीं बात यह है कि अपने आप पर नियंत्रण जो है खोने का डर जो है आपको होने लगेगा और सनकी एक प्रकार से हो जाएंगे, मतलब कि एक प्रकार से लगेगा कि आप सनक चुके हैं, तो सनकी होना, ठीक। और दसवीं बात उसमें बताई गई है डीएसएम चतुर्थ में इसके बारे में कि जो है अवास्तविकता या अपने आप से अलग होने का अनुभव आपको होने लगेगा। और जो है ग्यारहवीं बात इसमें बताई जाती है कि सुन मतलब कि सुन्न हो जाएगा आपका शरीर या फिर झुनझुनी। आप कहते हैं बचपन में आप कभी अपने माता पिता के मतलब कि अपने पिताजी के साथ कभी साइकिल पे बैठ करके मेला देखने गए होंगे या कहीं बाज़ार गए होंगे, तो जब साइकिल पर आप बैठ जाते हो थोड़ा सा आपका खून की जो नसें होती दब जाती कायरल से, तो उसमें क्या हो जाता है कि आपका पैर में क्या हो जाता है, झुनझुनी पकड़ लेती है। झुनझुनी पकड़ ली आपके पैर में तो लगेगा आपका, आपका पैर सूजा हुआ है, खूब मोटा हुआ है आपका पैर, और उसके चप्पल आपने बहुत बार गिराया होगा तो चप्पल गिर जाते हैं, तो वो होने लगेगा आपको, ठीक है। आपका शरीर सुन्न हो जाएगा, झुनझुनी हो जाएगा, तो इस प्रकार का संवेदन आपको होने लगेगा।
और जो है बारहवीं बात यह है इसकी कि जो है आपको मरने का खतरा सताने लगेगा, मतलब अर्थात मरने का डर आपको लगे लगेगा। और तेरहवीं बात इसमें जो बताई गई है और लास्ट बात जो है डी एस एम चतुर्थ में जो भीषिका विकृति को लेकर के बताई गई है, कपकपी होने लगेगी, आपका शरीर कपने लगेगा, अत्यधिक गर्मी का आपको अनुभव होगा जिसके कारण से पसीना उत्पन्न होने लगेगा। ओके, तो पसीना उत्पन्न हमने पहले बता दिया, लेकिन आप तेरहवें में बताया गया कि कपकपी अथवा अत्यधिक गर्मी का अनुभव आपको होने लगेगा। तो इस प्रकार से स्पष्ट है कि भीषिका दौरा के दैहिक तथा सांवेगिक लक्षण हैं, साथ ही इसके कुछ संज्ञात्मक लक्षण भी हैं। भीषिका दौरा सप्ताह में एक या दो बार आ, कम से कम अवश्य होता है और दौरा आने पर लगभग कुछ मिनट तक अवश्य बना रहता है ये। तो ये बात ध्यान रखें। खास करके गांव वगैरह में जब दौरा आता है तो क्या सुंघाते हैं भाई, चप्पल सुंघाते हैं तो ख़त्म हो जाता कहते हैं। तो ये बात होगी। तो इतनी बात क्लियर होगी आपकी। अगला समझते हैं भाई, और करके अगला प्रश्न आपको दिया है कि स्मृति लोप के लक्षण, कारक और उपचार का वर्णन कीजिए। स्मृति लोप क्या होता है? स्मृति माने होता है जो कुछ आपको याद हो रही है, तो लोप माने होता है खत्म हो जाना। तो जो कुछ आपकी यादगार चीज़ें हैं, फिर जो आपके जीवन में घट चुकी हैं वो आपकी ख़त्म हो जाए तो वही होता है क्या आपका, वही आपको याद ना रहे तो वही स्मृति लोप होता है। हालांकि आपको बता दें एक व्यक्ति हैं कोलमैन, कोलमैन महोदय स्मृति लोप की परिभाषा को देते हुए कहते हैं कि स्मृति लोप पुनः स्मरण करने की या गत अनुभवों को पहचानने की पूर्ण आंशिक अयोग्यता होती है। ये बात किसने कही? कोलमैन महोदय ने कही। तो एक प्रकार से बात की जाए तो स्मृति लोप जो है एक प्रकार से रोग होता है और यह रोग मन अस्ताप, मनोविक्षिप्तता, मस्तिष्क में चोट या नाड़ी संस्थान की बीमारी आदि किसी में भी हो सकता है स्मृति लोप, ठीक है। और जब यह ब्रेन पैथोलॉजी के कारण होता है, क्या जब यह ब्रेन पैथोलॉजी के कारण होता है तब व्यक्ति बहुधा पूर्ण रूप से धारण करने मतलब धारण करने में असमर्थ होता है। मनोजन्य स्मृति लोप में केवल व्यक्ति पुनः स्मरण करने या गत अनुभव को पहचानने से पूर्ण या आंशिक रूप से असफल होता है। सम्मोहन संबंधी अध्ययनों से स्पष्ट होता है कि व्यक्ति की स्मृति का जितना भी ह्रास या लोप होता है वह चेतना के स्तर से नीचे अवश्य उपस्थित रहता है। जब रोगी को स्मृति लोप की बीमारी समाप्त हो जाती है तब रोगी का अपना पिछला जो कुछ वो भूल गया था उसको सब कुछ याद आ जाता है। ये एक खास बात इसकी ये है कि मान लेते हैं स्मृति लोप की बीमारी आपको हो गई है तो कुछ समय तक आपको नहीं याद है, जब आपने दवाई ववाई खाया तो आपको जो पिछली घटनाएं थी वो आपको याद आ गई, तो ये इसकी अच्छी बात है। लक्षण इसके क्या है भाई? इसके लक्षण क्या है स्मृति लोप के? लक्षण ये है कि रोगी जो होता है अपना नाम भूल जाता है और वह यह भी नहीं जानता कि वह कहाँ पर रहता था या कहाँ पर रहता है। वह अपनी आयु भी भूल जाता है कि वो कितने साल का है। वह अपने मित्रों को, अपने रिश्तेदारों को और अपने परिवारजनों को, यहाँ तक कि अपने माता पिता को भी भूल जाता है बच्चा, ठीक है। तो इस रोगी के लिए जो है ताज्जुब की बात यह है कि उसकी आदतें पूर्ववत रहती हैं।
वो जैसे जिसकी वो आदत है, जैसे कि कोई चीज़ करता था तो वो करेगा, लेकिन वो भूल जाएगा कि हाँ वो कौन है, क्या है, किसका लड़का है और किसकी भा, किसका भाई है, किसका भतीजा है, वो सब भूल जाएगा। ओके, पढ़ना लिखना, बातचीत करना, खाना पीना, ये सब उसका पहले जैसा रहेगा। जैसे कि स्मृति लोप की बीमारी आपको हो जाए तो आपको मतलब आपकी आदत जो है, आपके जो हैबिचुअल फैक्ट है, जो आपकी हैबिट है, वो हैबिट बनी रहेगी, लेकिन आप भूल जाएंगे कि हाँ आप कौन हैं, आपका नाम क्या है, आपके पिताजी का नाम क्या है, आपके पिताजी हैं कौन, आप कौन हैं, कहाँ से हैं, कहाँ पर रहते थे, ये सब आप नहीं जान पाएंगे। ओके, तो स्मृति लोप के कई कारण भी हैं, कई कारण भी स्मृति लोप के, तो कारण थोड़े लंबे हैं, अब इसको बार बार जो है अगर बताएंगे तो थोड़ा लंबा हो जाएगा। तो स्मृति लोप जो होते हैं कई कारणों से हो सकता है। रोगी दूषित वातावरण से बचने के लिए शारीरिक रूप से बीमार होता है, जबकि स्मृति लोप में वह दुखद स्थिति या दूषित वातावरण को भूल जाता है। स्मृति लोप में प्रतिबल परिस्थिति या असहनीय हो जाने के कारण से वो भूल जाता है। तो कई कारण होती हैं, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक कई कारण हो सकते हैं। तो मनोवैज्ञानिक कई कारण हैं। थोड़ा अब इसको हम आगे समझेंगे विस्तार से आपको। ओके, स्मृति लोप माने होता है कि कोई चीज़ भूल जाना, अब वो कई कारण से भूल जाते हैं किसी व्यक्ति, तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। ओके, आगे समझते हैं, आगे समझते हैं भाई। अगला प्रश्न आपके समक्ष है। अगला प्रश्न पांचवा नंबर प्रश्न देखेंगे आप सभी लोग। पांचवा नंबर प्रश्न आपके समक्ष है भाई। पांचवा नंबर प्रश्न आप देखेंगे, व्यामोही जो है पैरानोइया विकृति से आप क्या समझते हैं, इसके लक्षण पर प्रकाश डालिए। प्रश्न क्या है, स्मृति लोप तो हो ही गया आपका। प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है, व्यामोही पैरानोइया विकृति से आप क्या समझते हैं, इसके लक्षण पर प्रकाश डालिए। तो पैरानोइया जो शब्द है वो ग्रीक शब्दों से मिलकर के बना है। तो दो ग्रीक शब्दों से मिलकर के पैरानोइया बना है। एक पहला है आपका जो है पैरा और नोइया जो बना है आपका एन ओ यू एस, ये जो है न्यूज़, तो जो है पैरा और जो है न्यूज़, पैरा और न्यूज़ शब्द से बना है, जिसका मतलब होता है पैरा माने होता है मेरे प्यारे दोस्तों गलत, पैरा माने क्या होता है गलत, और नोस माने होता है आपका मन, अर्थात गलत मन जो होता है पैरानो जो है पैरानोइया का मतलब होता है गलत मन। तो प्राचीन काल में पैरानोइया का नाम व्यामोह था। अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में क्रेपलिन नाम के विद्वान ने जो है पैरानोइड जो है डेमे डेमेंटिया पेरेक्स जो है पैराकॉक्स नाम इसको दिया। और पैरे जो नोई पैरानोइया शब्द का सबसे पहले जो प्रयोग किया था वो कालबाम महोदय ने अठारह सौ तिरासी ईस्वी में किया था। एक व्यक्ति है कैमरान, कैमरान महोदय पैरानोइया की परिभाषा को देते हुए कहते हैं कि इस प्रकार का रोगी जो पैरानोइया रोगी होता है, इस प्रकार के रोगी जो होते हैं वो तनाव एवं चिंता से बचाव के लिए आसबीकरण तथा प्रक्षेपण करता है। इन रोगियों में व्यवस्थित व्यामोह के लक्षण उत्पन्न होते हैं। और कोलमैन महोदय कहते हैं इस, इसकी परिभाषा को देते हुए कि पैरानोइया के रोगी में व्यामोह से संबंधित व्यवस्था का विकास मंद गति से होता है। यह विकास गूढ़, तार्किक और व्यवस्थित होता है तथा दंडात्मक और महानता के व्यामोहों की प्रधानता होती है। इसमें व्यामोहों के अलावा रोगी का व्यक्तित्व सापेक्षिक रूप से जुड़ा हुआ होता है और जिसमें गंभीर विघटन नहीं होते हैं, मतलब जिसमें कोई गंभीर विघटन नहीं होते हैं। अब आपको इसके लक्षण बताएंगे तो आपको समझ में आएगा कि आखिरकार ये व्यामोही विकृति होती क्या है। इसके लक्षण को आप सुनिए ध्यान से। पैरानोइया जो रोग होता है इसके कई लक्षण होते हैं। पहला लक्षण छोड़िए आप, पैरानोइया बीमारी में क्या होता है, उसे अकेला छोड़ दिया गया है, मतलब ऐसा उसको अनुभव होगा कि उसे अकेला छोड़ दिया गया है। दूसरा उसका लक्षण ये होगा कि लोग उसे नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे हैं, मतलब उसको ऐसा लगेगा कि जो है लोग उसे उससे क्या कर रहे हैं, नाजायज़ फ़ायदा उसका उठा रहे हैं, तो ये उसको लगेगा। तीसरा उसको क्या लगता है भाई, तीसरा इसका लक्षण ये है कि उसके विरुद्ध जो है लोग षड्यंत्र कर रहे हैं, कुछ ऐसा उसको लगेगा कि हाँ हमारे विरुद्ध जो है लोग षड्यंत्र कर रहे हैं। चौथा उसको इसका लक्षण ये आप बता सकते हैं कि लोग जो हैं उसके साथ दुर्व्यवहार कर रहे हैं, ऐसा उसको प्रतीत होगा, ऐसा उसे लगेगा। तो ये व्यामोह है, ठीक, व्यामोह इसी को कहते हैं, व्यामोही पैरानोइया, ठीक। और जो है पांचवी बात यह है कि वह अनुभव करता है कि उसके पीछे जासूस लगे हुई हैं रोगी के, ओके। छठवीं बात यह है कि इसमें क्या होता है, इन रोगियों में दंडात्मक व्यामोह एवं महानता का व्यामोह सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं। और सातवां इसका लक्षण ये है कि जो व्यक्ति होता है, इसका जो बीमार व्यक्ति होता है, व्यामोही विकृति इसको हुई होती है, उसकी कुछ चीज़ें चोरी हो गई होती हैं, ऐसा उसको महसूस होता है, ठीक। और आठवीं इसकी विशेषता या लक्षण ये है कि वह मानता है कि संसार के लोग निष्ठुर हैं, स्वार्थी हैं और निर्दयी हैं, ये हमारे प्रति किस प्रकार से व्यवहार कर रहे हैं, ऐसा उसको लगेगा। तो इस प्रकार के जो रोग को क्या कहते हैं, जब इस प्रकार से लक्षण शरीर में होने लगते हैं तो उसी को व्यामोही विकृति या पैरानोइया के नाम से जानते हैं, ओके। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न और करके दिया है तो चाहे ये प्रश्न करो, चाहे इसके स्थान पर ये प्रश्न कर सकते हैं आप। प्रश्न क्या है कि मनोविच्छेदी विकृति के स्वरूप पर प्रकाश डालिए। प्रश्न क्या है, मनोविच्छेदी विकृति के स्वरूप पर प्रकाश डालिए। बढ़िया प्रश्न है, मनोविच्छेदी विकृति के स्वरूप पर प्रकाश डालिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में आ सकता है। प्रश्न क्या है भाई, मनोविच्छेदी विकृति, ओके। देखिए भाई प्रश्न, मनोविच्छेदी विकृति क्या होती है, आइए समझते हैं। मनोविच्छेदी विकृति, तो मनोविच्छेदी विकृति एक महत्वपूर्ण एवं सामान्य मानसिक रोग की श्रेणी में आता है, जिसमें क्या होता है कि रोगी की मानसिक जो है प्रक्रियाएं जो होती हैं, विशेष करके स्मृति, या चेतना जो होती है उस जो समान्वित रहता है विच्छेदित हो जाता है। जो उसकी जो मानसिक क्रियाएँ होती हैं, स्मृति या जो कुछ याद करने चीज़ या चीज़ें होती हैं जो उसने इकट्ठा रखे हुए है याद उसके मस्तिष्क में, वो सब उसके मस्तिष्क में ही क्या होती हैं, छितरा जाती हैं, विच्छेदित हो जाती हैं, अलग अलग हो जाती हैं। इसमें क्या होता है, स्मृति का कुछ क्षेत्र चेतन से विच्छेदित होकर के अलग हो जाता है, जिससे व्यक्ति अपने आप को तथा वातावरण को भिन्न ढंग से प्रत्यक्षण करने लगता है। कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि मनोविच्छेदी विकृति का सबसे प्रमुख लक्षण विच्छेदन होता है। विच्छेदन की अनुभूति में अन्य बातों के अलावा निम्नलिखित पांच तरह की अनुभूतियाँ अधिक होती हैं। पहली बात यह है कि इसमें जो है मनोविच्छेदी विकृति का जो है लक्षण एक प्रकार स्वरूप क्या है, पहला स्वरूप इसका ये है कि स्मृति लोप का हो जाना, स्मृति लोप हो जाना, मतलब कि स्मृति लोप में रोगी अपनी पूर्व अनुभूतियों का आंशिक या पूर्ण रूपेण प्रत्यायन करने में असमर्थ असमर्थ हो जाता है। तो यही मनोविच्छेदी विकृति होती है कि मन का एक जो जितने आपके अंदर या जो आपकी स्मृति है उसमें जो आप याद करे हुए हैं, जो आपके जो है दिमाग में डाटा इकट्ठा है उस वो अलग अलग हो जाए, वो विच्छेदित हो जाए, ठीक है, ये चीज़। दूसरी बात इसकी ये होती है कि व्यक्तित्व का लोप हो जाता है। इसमें क्या होता है कि रोगी अपने आप से असंबंध महसूस करता है। रोगी को ऐसा महसूस होता है कि वह कोई धारा में बह रहा है, वह अपनी ही गतिविधियों से बाहर खड़ा होकर होकर देख रहा है। इस प्रकार से व्यक्ति को लगेगा व्यक्तित्व का लोप होना, इसी को कहते हैं। तीसरी बात है कि तीसरा इसका स्वरूप है मनोविकृति, मनोविच्छेद विकृति का तीसरा रूप क्या है, वास्तविकता का लोप हो जाना। इसमें क्या होता है, वास्तविकता लोप में रोगी को पूरा वातावरण ही अवास्तविक एवं अविश्वसनीय लगने लगता है, वो केवल अपने आप को देखता है, बाकी कुछ उसको अच्छा नहीं लगता। और तीसरी चौथी बात इसकी है, चौथा स्वरूप इसका क्या है भाई, पहचान संभ्रांति हो जाती है। पहचान संभ्रांति में रोगी जो होता है अपने बारे में यह संभ्रांति उत्पन्न उसके अंदर हो जाती है कि वह कौन है, क्या है, ये सब उसके अंदर में जो है तमाम प्रकार के प्रश्न उठते हैं। पांचवा इसका जो स्वरूप होता है जो है मनोविच्छेद विकृति का, वो होता है पहचान बदलाव। अर्थात इसमें क्या होता है, पहचान बदलाव में रोगी कभी-कभी कुछ आश्चर्य उत्पन्न करने वाले कई जो है कौशलों से अपने को लैस कर लेता है और मतलब कौशल माने स्किल, ठीक है। और रोगी को आश्चर्य इसलिए होता है कि उसे पता भी नहीं रहता कि उससे ऐसा कौशल या ऐसा स्किल उसके पास है। जैसे कि संभव है कि कभी-कभी रोगी जो होते हैं विदेशी भाषा के कुछ ऐसे शब्दों का उपयोग करके अपने संभाषण को आकर्षक बना देते हैं कि उसे आश्चर्य होने लगता है कि ये बात मैंने ही बोली है, ऐसा भी जो है होने लगे। तो ये पहचान बदलाव की इस जो है श्रेणी में आता है। ये पांच स्वरूप इसके जो है मनोविच्छेद विकृति के हमने आपको बता दिए। ओके, आगे बढ़ा जाए, अगला प्रश्न छठवां नंबर प्रश्न आपके समक्ष आ चुका है। छठवां नंबर प्रश्न है और लघुत्तरीय का प्रश्न बड़ा ही लास्ट वाला प्रश्न है। विषाद से तात्पर्य क्या है, इसके प्रकारों की विवेचना कीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और करके दिया है प्रतिबल के प्रकार बताइए। तो पहले विषाद के बारे में समझ लेते हैं भाई, विषाद क्या होता है। सबसे पहले हम समझेंगे क्या विषाद क्या होता है, उसके बाद में हम क्या समझेंगे भाई, विषाद के बाद में हम क्या समझेंगे, विषाद के बाद में हम प्रतिबल के प्रकार को समझेंगे। तो आइए देखते हैं भाई विषाद क्या है। ओके, विषाद से क्या तात्पर्य है, इसके प्रकारों को विवेचना कीजिए। तो विषाद क्या होता है भाई, इसको जानते हैं हम थोड़ा सा। तो विषाद जो होता है उसके बारे में बात की जाए तो डी एस एम चतुर्थ में मनोदशा विकृति को एक अलग विकृति के रूप में माना गया है और विषाद को ही मनोदशा विकृति के नाम से भी जाना जाता है। और इस विकृति में रोगी के भाव, संवेग और इनसे संबंधित मानसिक अवस्थाओं में इतना अधिक उतार चढ़ाव हो जाता है, जो मनोदशा होती है उसी को विषाद कहा जाता है। खास करके जो मनोदशा विकृति होती है उसी को जो है विषाद कहा जाता है। तो इसमें क्या हो जाता है कि मानसिक अवस्थाओं में इतना उतार चढ़ाव हो जाता है कि मनोदशा विकृति ग्रस्त व्यक्ति को प्रतिदिन के समायोजन में भारी कठिनाई होती है और उसे सामाजिक और व्यावसायिक जीवन जीने में भी बहुत कठिनाई आने लगती है। इस रोग में क्या होता है, इस रोग को विषाद विकृति के नाम से भी जाना जाता है। और विषाद विकृति का तात्पर्य मनोदशा में उत्पन्न उदासी से होता है और इसके मतलब इसमें पांच लक्षण पाए जाते हैं, ये बात भी ध्यान रखेंगे। तो पांच लक्षण इसमें पाए जाते हैं, जैसे पहला लक्षण होता है संवेगात्मक, दूसरा प्रेरणात्मक, तीसरा व्यवहारात्मक, चौथा संज्ञाता संज्ञानात्मक और पांचवा आपका दैहिक लक्षण कुछ पाए जाते हैं। विषाद के कई प्रकार हैं, आपसे प्रकार पूछा गया था तो विषाद आप लिखेंगे विषाद के कई प्रकार हैं, जैसे कि पहला प्रकार, वैसे विषाद के मुख्य रूप से तीन प्रकार हैं, मुख्य रूप से विषाद के तीन प्रकार हैं। पहला प्रकार आपका विषादी विकृति। विषादी विकृति जो होती है उसको एक ध्रुवीय विकृति भी कहा जाता है और इस प्रकार के रोगी में भूख और नींद की कमी जो है पाई जाती है। किसमें? विषादी विकृति में। ना तो उसको भूख लगेगी, कम लगेगी भूख और नींद भी कम लगेगी। और ये विषादी विकृति जो होती है खासकर दो प्रकार की होती है। पहली होती है डाई जो है स्थामिक विकृति और दूसरी होती है बड़ी विषादी विकृति। जो डाई स्थामिक विकृति होती है इसमें रोगी को रोग चिरकालिक होता है, मतलब कि कम समय के लिए होता है और कई वर्षों तक विकृति से ग्रस्त रहता है। चिर सॉरी चिर माने होता है बहुत ज़्यादा, तो चिरकालिक मतलब बहुत ज़्यादा होता है और एक बड़ी विषादी होती है। इसमें क्या होता है, इस तरह का रोगी बड़ी बड़ी विषाद घटनाओं का अनुभव कर चुका होता है और उसका किसी कार्य में मन नहीं लगता, उसे नींद नहीं आती, वह अपने को जो है क्या करता है, अयोग्य समझने लगता है और कई बार आत्महत्या करने का ही प्रयास करता है, जो बड़ी जो है विषादी विकृति होता है। और डाइस्थामाइक जो विकृति होती है उसमें रोगी जो होता है वो लंबे समय के लिए कई वर्षों तक विकृति से ग्रस्त रहता है, तो वो डाई स्थामिक विकृति होती है। तो विषादी विकृति दो प्रकार की होती है, डाई स्थामिक विकृति और बड़ी विषादी विकृति। ओके, हमने आपको बता दिया क्या क्या मतलब होता है उसका।
तो विषादी विकृति जो मतलब विषाद तीन प्रकार के होते हैं, पहला है विषादी विकृति, ओके। और दूसरा कौन सा होता है भाई? दूसरा होता है द्विध्रुवीय विकृति। द्विध्रुवीय विकृति कौन सी होती है भाई? द्विध्रुवीय विकृति में जो रोगी होते हैं द्विध्रुवीय विकृति के, उसमें रोगी के में बारी बारी से विषाद के लक्षण तो कभी उत्साह के लक्षण पाए जाते हैं। बारी बारी से विषाद के लक्षण तो कभी उत्साह के लक्षण जो है दोनों समय समय पर पाए जाते हैं द्विध्रुवीय विकृति में। चूँकि द्विध्रुव एक जो है जो है विषाद के लक्षण पाए जाएंगे तो कभी उत्साह के लक्षण पाए जाएंगे, ओके। विषाद माने होता है कि मोरलिटी डाउन हो जाए जिसकी, और और जो एक प्रकार से बात की जाए जो आपकी उत्साह होता है उससे क्या होता है, जो आपका हाई लेवल पहुंच जाए। और तीसरा जो होता है आपका मनोदशा विकृति से कहा जाता है। तीसरा जो विषाद का प्रकार है वो मनोदशा विकृति है। तो मनोदशा विकृति के कारण मधुमेह रोग हो गया या फिर हृदय पक्षाघात हो गया, कैंसर जैसी जो मेडिकल बीमारियां होती हैं वो मनोदशा विकृति की श्रेणी में आती हैं, ठीक। तो ये विषाद के बारे में हमने आपको बता दिया, ठीक, क्लियर होगी बातें। अगला प्रश्न आप देखिएगा और करके दिया है आपको, प्रतिबल के प्रकार बताइए। प्रतिबल क्या होता है भाई, इसके प्रकार के बारे में आपसे प्रश्न पूछा गया है, प्रतिबल के प्रकार बताइए। तो प्रतिबल क्या होते हैं भाई? प्रतिबल बात की जाए तो खास करके प्रतिबल दो प्रकार के होते हैं मुख्य रूप से। प्रतिबल कितने प्रकार के होते हैं? मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, लेकिन हम इनको चार प्रकार से जो है समझ सकते हैं। पहला आपका प्रतिबल कौन सा होता है भाई? वैसे दो प्रकार का प्रतिबल है, विद्वानों ने अलग अलग प्रकार से बताए हैं प्रतिबल के प्रकार। पहला जो है एक प्रकार से प्रकार होता है, आ, कुछ विद्वानों ने प्रतिबल के दो प्रकार बताए हैं, आ, उसको हम देखते हैं आपको। प्रतिबल माने होता है एक प्रकार से मोटिवेशन जिसको आप कहते हैं, ठीक है। तो प्रतिबल जो होता है अनेक प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। प्रतिबल की दृष्टि से तीव्रता से प्रतिबल हल्का और तीव्र हो सकता है, तो ये बात ध्यान रखेंगे। पहला होता है आपका प्रतिबल, उसको कहते हैं अहंग्रस्त प्रतिबल। पहला प्रतिबल कौन सा होता है? अहंग्रस्त प्रतिबल। और दूसरा होता है आपका अहंग अग्रग्रस्त प्रतिबल। अहंग मतलब अहंग अग्रस्त प्रतिबल दूसरा, पहला अहंग्रस्त प्रतिबल, ओके, और आग्रस्त प्रतिबल दूसरा होता है। तो अहंग्रस्त प्रतिबल के बारे में आपको बता दें, अहंग्रस्त प्रतिबल वह प्रतिबल होता है जिसमें क्या होता है, यदि कोई व्यक्ति यह अनुभव करने लगता है कि प्रतिबल परिस्थितियों के लिए स्वयं दोषी होता है या उसके व्यवहार के कारण ही प्रतिबल उत्पन्न हुआ है, तो यह अहंग्रस्त प्रतिबल हो कहा जाएगा। जबकि जो आग्रस्त प्रतिबल होता है, अहंग आग्रस्त प्रतिबल, इसमें क्या होता है, यह वह प्रतिबल होता है जिसमें व्यक्ति अपना कोई भी योगदान नहीं समझता है और यह प्रतिबल का कारण दूसरे व्यक्ति या परिस्थिति पर आधारित होता है, तो वो होता है। एक दूसरा एक व्यक्ति हैं प्रसिद्ध कैनेडियन, कनाडा के हैं, शरीर शास्त्री हैं, सेली उनका नाम है, और उन्होंने अपनी पुस्तक, उनकी एक पुस्तक है the stress of life, the stress of life में प्रतिबल को दो प्रकार से उन्होंने बताया है। पहला बताया कौन सा भाई, प्रतिबल का एक उन्होंने पहला प्रकार बताया और दूसरा प्रकार। पहला उन्होंने बताया डिस्ट्रेस और दूसरा क्या बताया, स्ट्रेस।
पहला क्या बताया? डिस्ट्रेस, दूसरा बताया यू, यू स्ट्रेस. पहला बताया डिस्ट्रेस और दूसरा बताया you stress. तो डिस्ट्रेस माने होता है ऋणात्मक प्रतिबल। क्या डिस्ट्रेस माने होता है ऋणात्मक प्रतिबल या प्रेरणा। तो डिस्ट्रेस वह ऋणात्मक प्रतिबल होता है जो ऋणात्मक घटनाओं के कारण से उत्पन्न होता है, जैसे कि कोई मनोवैज्ञानिक आघात हो गया आपके ऊपर, या शारीरिक आघात हो गया, या गंभीर बीमारी हो गई, इन सभी से उत्पन्न जो प्रतिबल होता है ये आपको एक प्रकार से डिस्ट्रेस में ले जाएगा। और जो आपका दूसरा वाला you stress होता है उसमें क्या होता है, धनात्मक ये प्रतिबल होता है, और जो धनात्मक घटनाओं के फलस्वरूप उत्पन्न होता है, जैसे कि आपका उच्च कुल में विवाह हो जाए, आपको उच्च पद पर कोई नियुक्ति मिल जाए, उच्च पुरस्कार से आपको धन प्राप्त हो जाए, आपको जो है आपके दहेज में हीरो होंडा स्प्लेंडर प्लस मिल जाए, तो ये सब क्या होती हैं, ये सब क्या होती हैं आपकी, इस सब के फलस्वरूप जब आपको ऐसी चीज़ें मिलती हैं तो इन सब फल, इन सभी के परिणाम स्वरूप आपको जो अंदर से बल मिलता है, आपको जो अंदर से जो मोटिवेशन मिलता है, प्रतिबल जो मिलता है आपको, वो होता है आपका you stress. और जो एक प्रकार से जो है आपके शरीर में कोई आघात हुआ, कोई शरीर में आपको चोट लगी, कोई गंभीर बीमारी है आपको, उसके कारण से जो आपके मनोभाव उत्पन्न होते हैं उसको आप डी स्ट्रेस कहते हैं। तो प्रतिबल का मतलब सीधा सा ये होता है, प्रतिबल का सीधा सा मतलब ये होता है मेरे प्यारे दोस्तों कि आपके शरीर के द्वारा या आपके मन में क्या चल रहा है, मतलब आपके चीज़, मतलब कि आपको जो है किन किन चीज़ों के माध्यम से क्या, किन चीज़ों की अनुभूति हो रही है, ठीक है। जैसे बीमारी है आपको तो आप कुछ दूसरे तरीके से सोचेंगे, अगर आपको कुछ पुरस्कार दे दिया तो आप किसी दूसरे का, आप माइंड सेट जो होगा आपका बदल जाएगा। मतलब प्रतिबल, तो घटनाओं को सुनने या देखने के बाद में जो प्रतिबल होता है, मतलब कि जो आपके अंदर जो फीलिंग्स आती हैं वही फीलिंग्स को क्या कहलाती हैं, प्रतिबल के द्वारा ही आती हैं, ठीक। तो ये बात क्लियर होगी। तो प्रतिबल के बारे में आपको समझा दिया तो आपको डाउट कोई नहीं रहेगा। अब यहाँ पर आपको बता दें कि अब अगला प्रश्न आपके समक्ष जो आएगा वो दीर्घोत्तरीय टाइप के प्रश्न आएंगे। दीर्घोत्तरीय टाइप का प्रश्न जो होगा आपको केवल दो प्रश्न करने होंगे, और ये खंड सा से प्रश्न है आपके सारे के सारे, किससे भाई, खंड सा से हैं। पाँच सौ शब्दों में एक प्रश्न के उत्तर आपको लिखना पड़ेगा और पांच प्रश्न होंगे जिनमें से आपको केवल दो प्रश्न छांटने हैं, ओके। अब इन प्रश्नों के उत्तर मैं आपको अलग अलग वीडियो में देने का प्रयास करूंगा। आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को, क्योंकि इसी प्रकार से मैं वीडियो लगातार लाता रहता हूँ। हर सब्जेक्ट के सोशियोलॉजी हुआ, पॉलिटिकल साइंस हुआ, हिंदी साहित्य हुआ, अंग्रेजी साहित्य हुआ। अंग्रेजी साहित्य का एक दूसरा चैनल है इंग्लिश के गुरु, उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हमारे टीचर हैं उन्होंने बनाया है तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ओके। तो ये देखिएगा, सातवां नंबर प्रश्न है आपका कि समाज विरोधी व्यक्तित्व के कारण एवं उपचारों की विवेचना कीजिए, ओके। समाज विरोधी व्यक्तित्व के कारण एवं उपचारों की विवेचना कीजिए, प्रश्न है आपका, ओके। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम से में जरूर पूछा जाएगा, तो आप लोग इन पर चीज़ों को पढ़ लीजिएगा। हालांकि मैं आपको देने का प्रयास करूंगा जहां तक होगा, लेकिन आप लोग इनको अगर आपके सीरीज में मिलता है तो आपके उसको पढ़ लीजिएगा, ओके। अगला प्रश्न है, असामान्य manovigyaan से आप क्या समझते हैं? डी एस एम चतुर्थ के वर्गीकरण की विवेचना कीजिए। असामान्य manovigyaan के कैटेगराइजेशन किया है किसने? डी एस एम चतुर्थ जो एक प्रकार से एक योजना है, मतलब उसके अंतर्गत बताया गया है, ठीक है।
एक व्यवस्था है। अगला प्रश्न आपके समक्ष नौवां नंबर, मनोदैहिक विकृति से आप क्या समझते हैं, इसके कारण, लक्षण एवं उपचार की विवेचना कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम्स में सारे के सारे प्रश्न बन सकते हैं, तो इन सभी प्रश्नों को आप लोग तैयार कर लीजिएगा। अगला प्रश्न दसवां नंबर आपके सामने प्रश्न आ सकता है एग्जाम्स में, मनोविकृति क्या है, मनोविकृति के लक्षण, कारण एवं उपचारों की विवेचना कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जितने भी हमारे साथ नए छात्र छात्राएं जुड़ रहे हैं सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आपके SHUKLA study point channel में। सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। ओके, प्रश्न क्या है, मनोविकृति क्या है, मनोविकृति के लक्षण, कारण एवं उपचारों की विवेचना कीजिए। अगला प्रश्न वही आपसे ग्यारहवां नंबर प्रश्न है, मनोविदलता से आप क्या समझते हैं, मनोविदलता के लक्षण एवं उपचार की विवेचना कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इन सभी प्रश्नों को आप लोग पढ़ लीजिएगा। ये बात बहुत बात आपको बता दें, और ये अभी भी वीडियो हमने डाला है, इसको आप लोग जरूर देख लीजिएगा। इसमें आपको कम समय में तैयारी करने के पांच अचूक तरीके बताए गए हैं, तो ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे, तो आप लोग इस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। ओके, और ये पाँच इंपॉर्टेंट प्रश्न जो हैं बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये दस आपके जो लघुत्तरीय हैं ये और ज़्यादा महत्वपूर्ण है, और ये दस आपके अति लघुत्तरीय भी महत्वपूर्ण है। तो इन सभी को आप लोग तैयार कर लीजिएगा, यहीं से प्रश्न आपके आने की संभावना ज़्यादा है। तो इन प्रश्नों को हमने देखा कि लगातार परीक्षाएं पूछे जा रहे हैं लगातार पाँच वर्षों से, इसीलिए इन सभी प्रश्नों को, जो ऐसे प्रश्न जो कि लगातार बन रहे हैं उनको हमने इसमें रखने का प्रयास किया, और यही प्रश्न आपके एग्जाम से में आएंगे, ये बात भी ध्यान रखेंगे। और आप मॉडल पेपर उठा करके देख लीजिएगा, सारे के सारे प्रश्न आपके, मतलब कि आप पेपर जब आएगा तो पेपर भी मिला लीजिएगा, आपके पेपर में वही प्रश्न फंसेंगे। हमने आपको इन सभी प्रश्नों के उत्तर भी आपको बता दिए और भी आपको देने का प्रयास करूँगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ मिल जुड़ने के लिए। और जितने भी लोग देख रहे हो फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और प्रत्येक व्यक्ति दस व्यक्तियों के पास वीडियो को शेयर करेंगे और लाइक करेंगे और उनसे लाइक करवाएंगे, और वीडियो को मतलब कि लाइक करने के साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करवा दीजिएगा सभी दोस्तों से। अपने अपने घर में, आपके घर में जितने भी मोबाइल है आप सभी मोबाइल को उठा करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे प्यारे दोस्तों। ओके, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद मेरे प्यारे दोस्तों।